दोस्तों हर इंसान की जीवन में उतार चढ़ाओ आते हैं उनसे बचने के या उनसे निपटने के कुछ तरीके भी होते हैं कुछ लोग इसके लिए शलफवा हलपन किताब या लाइफ पोच की मदद लेते हैं तो कुछ जोतिस सास्त्र तंत्र मंत्र आधिका सहारा लेते हैं तंत्र सास्त्र में ऐसी समस्याओं को दूर करने और अपनी मनो कामनाओं को पूरा करने के कुछ प्रभावी उपाएं बताये गए हैं जिने करते ही कुछ ही घंटों में अजर्ण नजर आने लगता है घर में बार बार जगड़े हो चोरी या किसी अन्यकारण से नुकसान हो कोई न कोई सदश्यहमी सा बिमार रही या बार बार धन हानी हो तो ऐसी इस सितिमें कुछ उपाय करना बहुत राहत देता है इस तरह के समस्याओं और हानी से बजने के लिए बुद्धवार के दिन साथ प्रकार की अनाज का दान करें इसके अलावा नागर मोथा की जड़ धारण करना और राहू तंत्र की स्थाफना करके उसी पूजा करना भी तकाल सकारात वक्त नतीजे देता है जदि किसी की नजर लग जाए या लगातान नुकसान दुरुखटनाए छेलनी पड़ रही हो तो नौ मुखी रुद्राच धारण करें इसके अलावा पंचमुखी हन्मान जी की लाकट पहनने से भी बहुत लाब होता है कारूबार में तरक्य के लिए भी ऐसा लाकट बहुत लाब पहुंचाता है रोजाना हनुमान चालसा हुआ बजरंग बाढ़ का पाट करना जिंदिगी से सारी मुसीब्ते दूर करना है और आने वाले संकटों से बचाता है इसके अलावा हनुमान जी के मन दे जाकर उनके कंदे का सिंदूर अपने बुरी नजर उतारने के लिए एक रोटी बनाया औ और उसे केवले एक तरफ ही से के फिर सिकी विभाग पर तेल लगा कर उसमें लाल मेर्चोर समंद्री नवक के दो धेले रखें फिर इसे उस बेक्त के उपर साथ बार वार कर्चा राहे पर रख दें बार बार धनहानी हो रही हो तो इसके लिए यह उपाय बहुत कारगार इसके लिए लाल कपने में दो कौडियां बाद कर तीजोरी में रख दे कुछी दिनों में पैसों का नुकसान होना बंद हो जाएगा और धनकी आवाक बढ़ जाएगी